राधे जी ने तुलशी का राधे जी ने तुलशी का चार माह तपकीन इस कारण मौहन हुए राधे के आज़ भाईया ने बताया था मुझे के चार महीने सभी हमारी मात्र सक्ति जो थोड़ा सा भी पूजा पाथ में ध्यार रखती हैं अपने घर के आंगन में तुलसी मा की सर्मसेष्ट पूजा करती हैं सुबह के टाइम में और इसी का यही कारण है कि आज तक किसी सास्तर में ने दिय तुलसी मा की तपश्या की थी केवल चार महीने गर्ग संगिता में आया है रादे जी ने चार महीने तुलसी मा की तपश्या की थी और तुलसी मा ने खुस होकर उनकी तपश्या से बरदान दिया था कि रादे जी बताओ क्या मांग रही हो तो उन्होंने बरदान लिया था कि मा मैं जिसे चाहती हूं अपने जीवन में सब कुछ वो है मन मोहन और वो मेरे आधिर होने चाहिए वो मेरे सब कुछ होने चाहिए चार महीने तब करके राधे माने उसका फल पाया था यह उसका दोहा भीया दूश्रा है अब में जो भजन सुना रहा हूँ एक बहुत बिचित्र बात रही थी पहले से कि राधे जी के सब कुछ भगवान क्रश्न थे लेकिन फिर भी साधी रुकमनी से की क्योंकि तो ये बिचार राधे मा के मन में आया और एक दिर राधा जी भगवान क्रश्न से कहने लगी केहे कनहिया आप मुझे एक बात बता दो कि पूरा संसार ये कहता है कि राधे के ही क्रश्न है लेकिन एक ब्याधा समझी में नहीं आई कि साधी रुकमनी से क्योंकि मुझसे क्यों नहीं की तो भगवान कृष्ण उसका जवाब दे रहे हैं भाईया एक बजन के मार्थ हम से तो बजाए राहूर भाई तरसी राहूर अलो देखिए क्या बात है तो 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 कहरें ती राधा जी की भगवान कृष्ण ये बताओ ये ब्याधा क्या है तो भवान का नहीं है क्या कह़े बैया ठोजा राधा ही और आधा है क्रिश्ण कह रहे हैं कि सुन राधा साधी करने के लिए गुरुजी साधी करने के लिए तो सरीर चाहिए तो और मैं तो एक है अब साधी कैसे होगी क्योंकि दो सरी न होते, तो साधी हो जाती लेकिन राधा क्रशन है और क्रशन ही, राधा है एक्रिशना हर राधान है ऑप तुह की बता राधा काहे की प्यादा है काही की बादा है अब तू ही बता रादा है काहे की बादा है एहो हमारे गुरुजी की जो आशीरवाद से सब्द हैं कुछ भहिया भावना से भजो प्रभु को और भावना से भजो प्रभु को हो जाए बव से पार है अगर भावना में भावना तो भावना पेकार है मंदिर में जाओ चाहे मश्यत में जाओ बस उसी का दीदार है मगर हिर्दे में ना हो भावना तो जाना भी बेकार है वो राधे ही क्रिष्णा है वो राधे ही क्रिष्णा है क्रिष्णा ही राधा है अब तू ही बता राधा काहे की व्याधा है अब तू ही बता राधा काहे की व्याधा है के हो कर दो डड़ बड़ तो मेरी दिवानी है तो मेरी दिवानी है मैं तेरा दिवाना हूँ और तू मेरी दिवानी है ये माया तेरी मेरी और काउने न जानी है ये माया तेरी मेरी काउन न जानी है नहें तू मेरी में तेरा बस यही इरादा है अब तू ही बता रहा था काई की माधा है ये हुआ ये हुआ ये हुआ और ये पान्सो रुपे पान्सो रुपे हमारे डंबर मास्टर जी और प्रधान जी भी हैं हमारे करनपुर गाउं के अग्टंबर मास्टर जी 500 रुपे हमारी इस पाइटी के लिए दे रहे हैं और 100 रुपे हमारे भूला बाई नागर पैटल पंप 100 रुपे वो वी दे रहे हैं और 100 रुपे हमारे जो आप देख रहे हैं आजकल यूटूब पर छाये हुए हैं DK Studio बलुआपुर से हमारे सामने बैठे हैं हमारे बीच में धर्मेंदर भाई बलुआपुर से वो भी हमारी पार्टी के लिए सोर पे दे रहे हैं और सोर पे हमारे लवी साउंड के जो प्रोप्राइटर हैं हमारे मुकेस भाई BDC हजियापुर से हर प्रोग्राम में जो बहुत ही अच्छा साउंड देते हैं सोर पे वो दे रहे हमारी पार्टी के लिए सभी के लिए भाई एक बार ताली बजाकर स्वागत करें और ये सोर पे हमारे बीच हमारे रादे चाचा हजियापुर से ये भी सोर पे दे रहे हैं हमारी पार्टी के लिए हाजी ये पांस सोर पे पांस सोर पे मेरे बड़े भाई साब हमारी कीरतन मंडली के संचालक हमारे पवन प्रधान जी हजियापुर से हमारी पार्टी के लिए पांस सोर पे दे रहे हैं गुरुजी एक बार भाईया ताली बजाएं ये हो ताया ओ बंधन तेरा मेरा बंधन तेरा मेरा ओ जन मो जन मो का है बंधन तेरा मेरा जन मो जन मो का है बसू एक ही बार मिल्यो रुकमण से मौका है बैखवार राध्य कि महानीत में पुले गोराध्य कि लाध्य के और आता है शुआ पुले गोराध्य ख्रिश्णा था था रही काय की ब्याधा एच्थ दुरी बतारा था था काय की बादा है हो वेकंत मधुसे हो होई होई पहिया लास्ट बात अगर थोडी सी अच्छी लेगी हो क्योंकि ये भजन हमारे गुरुजी का असीरवाद है गुरुजी एक कलंडर पर मैंने जब ये लिखा देखा तो आपके असीरवाद से सब्द लिखे अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगोते हैं अगर बाद में ताली बजा देना लास्ट बात को सुन करके जिस समय धगवान क्रिश्ण ने और माराधा के पैर दवाए थे तो देव भी चक्रा गए थे कि ये क्या हो रहा है अब किसी बिद्वान ने बताया है और इसी बात बारो भोला पैटल पांच रुप जे रहे हैं घनवाद क्या बात है देखो भाया एक बहुत बात सुन्दर है कि भगवान भोले और गौरा मया में एक वार बैस हो गई थी जी बात पर कहें भोले ल refैश तुम हमेला मर्दवन कर जाते हो और हम सदा औरत बन कर जाते हैं बहुत अईससा सदा नहीं चलेगा तो ये बताते हैं कुछ महानपुरुष्ट कि भगवान कृष्ण और राधा का जनम गोरार भोलेकारी था ऐसा बताया है ओ तिर ग्यान भया सब दूरु राधा बन आए गोरा जी कृष्ण बनी ओ गोरा जी कृष्ण बनी ये सही मर्यादा है अब तू अब तू ही बता राधा काहे की ब्याधा है अब तू ही बता राधा काहे की ब्याधा है अब तू ही बता राधा है बता राधा है